तो दोस्तों सुरियों बात करने वाले ICSA Bank के बारे में और हम यहाँ पर करेंगे ICSA Bank का Weekly Analysis के अब नेक्स्ट विक के लिए कौन से बोने लेवल्स है जो में ICSA Bank कमपनी के लिए ध्यान में रखने हैं उसके accordingly क्या possible levels and further price action यहाँ पर अपना नेक्स्ट विक का रहेगा अब देखो दोस्तों बात अकरम करें ICSA Bank की तो इस विक में ICSA के अंदर हमें काफे यहाँ पर जो है वो volatile moves देखने को मिले है क्योंकि counter यहाँ पर जो है वो पहले तो results के बाद भागा ठीक है last week में जो closing आई थी तो सीधा stock gap up open हो गया और वहाँ से बागते बागते counter almost 13.30 तक आ गया पर 13.30 के around आने के बाद ही जो इसका closing business का resistance है वहाँ से again rejection लिया और वापी से दो दिन तक यहाँ पर जो है वो ICSA Bank negative note पर close भी हुआ और इसने यहाँ पर जो है वो bank nifty को भी कही ना कही थोड़ा सा drag किया तो अब next week का view क्या बनता है तो 12.80 सपोर्ट रहेगा और यहाँ पर 13.30, 13.40 जो है वो आपका resistance रहेगा तो अगर 13.40 को break करके उपर निकल गया तो एक नया all time high and one way continuation rally upset पे बढ़ अगर 12.80 को break कर दिया तो एक अच्छा कासा breakdown और उसके बाद एक खासी profit booking हावे कई ना कई व मेलेगा